नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल द्योजी के ट्रिक्स में तो दोस्तों हम लोग यहां पर अमेशा की तरह हिंदी का फुल्टेस लगाएंगे जहां पर आपके 60 मातपूर प्रसने और यहां पर हमने प्लेलिस्ट बना दिया है वहां पर बच्चे जुड़ चुके हैं सभी बच्चे वीडियो लाइक कर दें सेयर भी कर दें और जो नए बच्चे हैं वो चैनल को सस्क्राइब भी कर लें तो चलते हैं और आज की टेस्ट में देखना है कि आप लोगों को कितने यहां पर इसकोर जा सकता है चलिए आपका पहला प्रसन आप से कह रहा है कि I के उच्चारण में यहां पर आपको खाले इस्थान बरना है और यहां पर भी बताना है जो आपका I है तो I के उच्चारण इस्थान में कौन कौन से अर्थात किसकी साहता ली जाती है चलिए 1 का सही जवाब क्या हो जाएगा तो याद रखिए कि I के उच्चारण स्थान में जो हम लोग कंठ और तालू की साहता लीते हैं आप्शन राट आपका यहां पर C सही हो जाएगा जिसका जवाब C आ रहा है बिल्कुल सही है I के उच्चारण में कंठ और तालू की लेते हैं अर्थात कंठ यहां होगा और तालू यहां पर होगा ठीके चलिए नेस्ट कोश्चन आपसे अगला पुछा है E E चा चा जा जा या आदिका उच्चारण उर्स्थान किस से होता है तू का जवाब दीजी यहां पर इसका जो हम लोग लेते हैं अर्थात चारण जो होता है किस से होता है तो टू का उप्सन राइट आपका हो जागा आपका चा जागा आपके तालब से होता है किस से होता है तालब भी से होता है याद रखिएगा ठीके चलिए नेस्ट कोश्चन आपसे एगला पुछा गया है कि वर्तनी की दृष्टी से सुद्ध सब्द का चैन करना है यहाँ पर आपका अनुग्रहित लिखा है और जो अनुग्रहित लिखा है सही किस प्रकाश से लिखा जाता है चलिए यहाँ पर जवाब आपका सही हो जाएगा option right यहाँ पर B number पर अनुगरहित इस प्रकास से आपका लिखते हैं ठीके अनुगरहित आपका भी हो जाएगा चलिए यहाँ पर नेस कोश्चन के राप से कि सब्द की वर्तनी असुद्ध है यहाँ पर असुद्ध वर्तनी पूछा है और असुद्ध वर्तनी जो आपकी हो जाएगी आपकी क सही ची आ जायेगा नेश्ट कोश्टन वगा भइए निम्रिकित में से कौन सा सब्द याति वाकशक संगया चलिए यहां पर देख सकते हैं जो आपकी कह सकते हैं जाती वाचक है वो आपकी यहां पर हो जाएगा परवत परवतों क्या होती है आपकी जाती होती है ठीक है क्या होती है जाती होती है और यहां पर कह सकते हैं कर्मचारी है ना कर्मचारी कह सकते हैं तो यहां पर थोड़ा सा डाउट आ करेंगे क्योंकि कर्मचारी होते हैं सब आपके अलग-अलग डिपार्टमेंट में होते हैं तो कहीं न कहीं इस प्रकास से इसको ए माना गया है ठीक है और कहीं न कहीं थोड़ी सित्रूटी यहां पर देखा जाए तो कर सकते थे इसको ठीक है लेकिन 100% इसलिए नहीं माननिता दी गई है क्योंकि कर्मचारी सब के अलग-अलग होते हैं यहां पर मानना चाहें तो मान सकते हैं यह तो आपकी एकजाम की हिसाब से किस प्रकार का प्रशन आता है हां अगर एकजाम में आता है तो आपको परवत ही लगाना पड़ेगा ठीक है जो कि आपका 100% सुद्ध है चलिए और इस गॉशन गाए कौन सी संग्या है गाए कौन सी संग्या है यहां पर B सई हो जाएगा अगला है कि हम ताजमाल देखने जाएंगे रिखांकित बताइए यहां पर आपका हम हम सब्द जो आपका है यह आपका है क्या यहाँ पर क्या है बई तो हम यहाँ पर आपका है वो पुरुस्वाचक सरो नाम का काम कर रहा है और यह आपका कर सकते हlimп उत्तम पुरुस का आपका सरो नाम है ठीके तो option rate अपका यहाँ पर B हो जाएगा पुरुस वाचक सरुनाम आपका यहाँ पर हो जाएगा next question कि निमनिकित में से कौन पुरुस वाचक सरुनाम है 9 का जवाब क्या हो जाएगा तो यहाँ पर 9 का सही जवाब दीजे तो देख सकते हैं आपका 9 का option right आपका जो हो जाएगा आपका A हो जाएगा तो तो जो आपका है यह पुरुस वाचक सरुनाम है जबकि कोई आपका जो है अनिस्चित वाचक सरुनाम क्या जो आपका यह प्रस्न वाचक है और जो है वो आपका संबंद वाचक है next question कि निम्निके सब्दों में से कौन सा सब्द विशेषण है कौन सा सब्द विशेषण है दस का जवाब दीजिए चलिए दस का सई जवाब हो जाएगा option right आपका D यहां पर अनुसासित ठीके अनुसासित आपका जो है यह आपका विसेशन है ठीके अन्न जो आपके हैं वो आपकी संग्या का काम करेंगे जैसा काम वैसा दाम में जैसा किस ब्याकरनात्म कोटी का है जैसा जो सब्द है वो किस प्रकार का है जैसे को हम बोलेंगे कि यह आपका यहाँ पर विसेशन हो जाएगा ठीके ग्यारक अप्सन आपका A हो जाएगा ये आपको कह सकते हैं संगया सरुनाम की विसेश्टा का बोध हो उसे हम लोग विसेशन का कहते हैं ठीके तो जैसा आपका यहाँ पर विसेशन का काम करेगा विराम चिन्नों की दरश्टी से कौन सा वाक्य सुद्ध है कौन सा वाक्य सुद्ध है तो देखते हैं यहाँ पर आपका सुद्ध वाक्य होगा कि सभी एक साथ चिला उठे हम भी चलेंगे हम भी चलेंगे कौमा नहीं लगा है यहाँ पर जो आपका अंसर आपका देखिए B नमबर है कि सभी एक साथ चिला उठे फिर इसको आपको थोड़ा रुखना पड़ेगा जो की कामर लगा है हम भी चलेंगी यह आपका राइट अंसर आपका बी सही हो जाएगा ठीके समझ में आया चलिए नेस्ट कॉस्चन आपसे एकला पुछा गया है कि किरिया के मूल रूप को क्या कहते हैं किरिया के मूल रूप को क्या कहते हैं तेरा का ओप्शन राइट आपको क्या हो जाएगा तो ओप्शन राइट आपको हो जाएगा यहापर C नमबर किरिया के मूल रूप को धातू कहते ठीक है क्या कहते हैं धात बोलते हैं option right आपका C सही हो जाएगा next question लिंग की दरश्टी से सुद्धवा की कौन सा है बताए लिंग की दरश्टी से सुद्धवा की कौन सा हो जाएगा चुदा की जवाब, चलिए यहाँ पर लिंक की दरश्टी से सुद्वा की जवाब का हो जाएगा वो आपका हो जाएगा option right यहाँ पर B, आपकी नाक कट गई, option B आपकी नाक कट गई, तो मेरा पुस्तक अच्छा है, नहीं होता है मेरी पुस्तक अच्छी है, तो कहीं नंके गलती है, तो B number आपका सही है मेरी नाक कट गई, ठीके चलिए next question आपका अगला है जो सब्द क्रिया की विशेष्टा बताएं उसे क्या कहते हैं, जो सब्द क्रिया की विशेष्टा बताएं उसे क्या कहते हैं पंदरा का जवाब क्या हो जाएगा तो पंदरा का उप्सन राइट आपका हो जाएगा उसे हम बोलते हैं क्रिया विसेशन ठेके क्या बोलते हैं क्रिया विसेशन बोलते हैं नेस्ट कोर्शन आपसे एकला पूछा गया है कि वह एक सब्ताह बाद आएगा वह एक सब्ताह बाद आएगा इस वाकि में कौन सा सब्द किरिया विसेशन है चलिए किरिया विसेशन आपसे पूछा है यहाँ पर 16 नमबर का जवाब दीजिए तो यहाँ पर आपका जो हो जाएगा आपका बाद हो जाएगा भई बिल्ली का बताईए बिल्ली का पुरलिंग क्या होता है सत्रा का बताईए बिल्ली तो बिल्ली का पुरलिंग होता है बिलाओ क्या होता है बिल्ली का होता है क्या होता है बिलाओ होता है ठीके चलिए अगला जवाब है किनले ऑने में इसे कौन सा कि असुद्ध है चरी ये ऑठा रहाग जवाब दीजी आसुद्ध हो जाएगा आसुद्ध सुद्ध अठारक जवाब चलिए कहरे आप से यहां पर जो की आपsen अपका ए है वे वापिस लौट आए वे वापिस लौट आए तो यहां पर वे लौट आए बई जब लौट ना है और वापस है दोनों एक एक साथ यूज नहीं कर सकते हैं तो इसलिए यहां पर आपका हो जाएगा कि वे लॉट आए सुद्ध इस प्रकार से होगा अर्थात यह आपका गलती था इसका जो सुद्ध हो जाएगा वे लॉट आए है ना साथ में आपका वापस को इसमें वापस और लॉट एक साथ नहीं होना चाहिए नेस कोशन आपको दिया है कि निम्रिकित कतनों पर विचार कीजिए सही उत्तर चुनिए आकरांत था आकरांत पूरलिंग सब्दों को एकरांत कर देने से वे इस्त्रिलिंग गो जाते हैं अच्छा बी नमबर आपका है कि जाती बोधक सब्दों के अंतिम स्वर का लोब कर उ और कहीं आइन प्रत्य लगा कर इस्तिलिंग बनायता है तो यहां पर जो बात सई है दोनों की पोईंट आपकी बात सई था तो इस दोनों प्वॉइंट आपके सई हैं नेस कोशन आप सेगला है कि मुझे आपकी हस्ताच्छा चाहिए इस वाकि में हस्ताच्छा सब्द का बहुवचन बता है चलिए 20 का जवाब दीजिए हस्ताचर का बहुवचन क्या होता है तो भाई याद रखेगा हस्ताचर जो होते हमेशा बहुवचन होता है तो यहाँ पर आपको 100% नित बहुवचन बताना है कि होता ही है आल्रेडी तो नित बहुवचन बताना है देको वह काम बहुत धंग से करते हैं वाकिका काल पहंचाने हैं वह काम बहुत धंग से करते हैं वाकिका काल पहंचानना 21 का जवाब दीजिए चलिए यहाँ पर आपका जो अपसन राइट आपका हो जाएगा आपका कौन हो जाएगा करते हैं अर्थात वर्तमान अर्थात सामान व वर्टमानकाल चलिए बाइस नमर आपसे कह रहा है नीचे दिए गए वाक्यों में से सुध्ध वाक काउं सा हो जाएका बाइस का जवाब दीजिए आपके आपका कौन सा हो जाएगा ठीके 22 को option right up का भी सही हो जाएगा ठीके चलिए next question आपसे एकला पूछा गया है कि कुर्सी पर master जी बैठे हैं इस वाकि में कुर्सी सब्द किस कारक में है कुर्सी कारक बताई आपर कुर्सी पर कुर्सी पर है ना तो इसकी हिसाब से देखा जाए तो option right आपका क्या हो जाएगा तो क्या हो जाएगा अधिकरण में पर है ना तो option right आपका क्या हो जाएगा D हो जाएगा क्या हो जाएगा D हो जाएगा क्योंकि होता है में कॉमा पर होता है इसका ठीक है ना चलिए next question आपका है चार पाई सब्द है चार पाई सब्द है तो किस प्रकार का सब्द है बाई चार पाई कैसे है तो चार पाई आपका यहां पर हो जाएगा योग रूट सब्द योग रूट सब्द हो जाए चार पाई हुए सब्द होते हैं चलिए 25 का option right आप का क्या होजाएगा एक थच्छम सब्ड है 26 हमें पुछा है एक तरस्ण सब्ड हो जाएगा वो हो जाएगा सी नमBoy ढाकिनी ठीके डाकिनी यह आपका कह सकते हैं यह आपका जो तर्सम सद्द आपके यहाँ पर हो जाएगा डाकिनी एक तर्सम है जिसका आर्थ होता है डाइन ठीक है इसका जो तर्सम होता है आपका डाइन होता है याद रखेगा नेस्ट कोश्चन आप से एकला पूछा गया है किनिमने मेंसे कौन सा सब्द तदभाव है 27 जवाब दीजे चलिए यहां पर तदभाव सब्द आपका जो हो जाएगा वो आपको हो जाएगा। option आपका D, छत छत यहां पर आपका क्या है भीया? तो छत आपके यहां पर क्या है? ये आपकी यहां पर तदभाव है तदभाव आपकी है ठीके चलिए next question कहाते है question आपसे अगला है किन्यम दे उसे विदेशी सब्द कौन सा है 28 जवाब देजे यहां पर विदेशी सब्द आपको पैंचान में मिल गया होगा यहां पर option right आपको जो B number है अमीर ठीक है अमीर यह आपका यहाँ पर क्या है यह आपका बिदेशी सब्द है ठीक है बिदेशी सब्द है अगला है प्रत्य होता है प्रत्य होता है तो कहां पर होता है 29 जवाब दीजे प्रत्य कहां होता है तो प्रत्य एक सब्दान से सबसे पहली बात प्रत्य क् next question अनभिग का विलोम बताईए अनभिग का विलोम क्या होता है तो अनभिग का विलोम हो जाएगा आपके यहाँ पर B हो जाएगा अगला है कि अपकार का उपकार से वही सम्मंद है जो आवाहन का सम्मंद है अथाथ अपकार का उपकार होता है आपको पता है कि विलोम है इस अगला है आँक का पर्यावाची बताईए विलकुल आपको अलग से दिख रहा है 32 में उप्षन आपका A नमबर लोचन है ना लोचन जो आपका है या आपके लोचन, चच, नयन, द्रग, नेतर आपके होते हैं आपके आँके पर्यावाची होते हैं ठीके पावक में देख सक Krishna का पिर्यावाची है Krishna का पिर्यावाची है यहां पर देख सकتی है Optional Frame का C जो आपका द्रौबधी है God requests you आपका दौबधी कृष्जना का पिर्यावची सब्द है और भी होते है जिससे आपके दौबसुता हो गया पंचाली हो गया ग्याना सही हो जाएगा यह आपके यहाँ पर हो जाएगा ठीके next question आपका है कि निमनिकित में से कौन सा सब्द गो का अर्थ नहीं है गो का अर्थ नहीं है 34 जवाब दीजे यहाँ पर आपका गो सब्द का अर्थ गाय नदी इंद्री माता वांडी प्रद्वी चंद्रमा घोड़ा आदी है यहाँ पर आपका गो का अर्थ गज नहीं होता है option right आपका डी हो जाएगा ठीके गज नहीं होता है अगला है असक्त का अर्थ यहाँ पर आपको खाली स्थान बनना है असक्त का अर्थ आपको बताना है जो कि समरूपी बिनार्थक सब्द है तो 35 कोफिशन राइट आपको यहाँ पर B कि असक्त का अर्थ विरक्त होता है परंतु असक्त का अर्थ सक्त विहीन होता है यह समरू द्वारा सिद्ध न किया जा सके उसे अप्रमे बोलते हैं अप्रमे ै वो जाएगा अप्रमे क्या बोलते हैं अप्रमे बोलतेहें इए यह अधर किएगा ठीके नेशे को चन्छ जो पहले कभी न Gang गुआ हो उसे क्या कहते हैं 37 का जवाब दीजे तो 37 का उप्शन राइट अब भी हो जाएगा अभूत पूर्व क्या हो जाएगा अभूत पूर्व हो जाएगा ठीके अगला है कि दिये गए चार वाकियों में से एक हिंदी ब्याकरण वाकि रचना के अमसार सुद्ध नहीं है सही विकल्प का चुनाओ करें 38 का सही जवाब दीजी यहाँ पर तो 38 का सही जवाब क्या हो जाएगा चलिए यहाँ पर देखते हैं एक सुद्ध नहीं है तो हम तो आज भी उसका इंतियार कर रहे हैं अच्छा वहाँ आज तक कोई नहीं गया अच्छा जल्दी करो 8 बजने को सिर्फ 10 मिनट हैं यहाँ पर C नमबर आपका थोड़ा सा डिस्टर्व है ठीक है यहाँ पर 38 वाले में और देखा जाए कि यहाँ पर हो जाएगा 8 बजने में सिर्फ 10 मिनट है आठ बजने में इस प्रकास से सुद्ध होना चाहिए था ठीक है चलिए 12 समास में कौन सा पद प्रदान होता है 12 समास में कौन सा पद प्रदान होता है 40 का जवाब दीजे तो भाई बिल्कुल इजी कोश्चन आपके लिए है बिल्कुल सही है जवाब बिल्कुल सही है दोनों पद आपके यहां पर क्या होते हैं धान होते हैं option आपका C हो जाएगा चलिए 47 का जवाब देना 41 जवाब का आपका दिया है कि कौन सा अधिकरन तत्पुरुष समास आपका नहीं है आपको बताना है 41 जवाब दिये तो अधिकरन तत्पुरुष समास यहां पर आपको कह सकते हैं कि पर सुत्तम हो गया देसाटन हो गया कुल सेस्ट हो गया यहां पर आपका जवाब हो जाएगा D-Number धर्म ब्रस्ट धर्म सी ब्रस्ट यह आपका कह सकते हैं आपा दान में आ जाएगा ठीके पर आपका जो ही वा घर से निकला वर्षा होने लगी option D, यह आपका मिस्त रुवाक की आपका हो जाएगा ठीक है, D number next question, कि निम्न वाक्यों में से सुद्धवाक के पहचानी है 43 के जवाब, तो सुद्धवाक के जवाब का हो जाएगा यहाँ पर कौन सा हो जाएगा चलिए, यहाँ पर 43 का option right देखते हैं आपका आसमान को घने बादल चाय हुए है आसमान से घने बादल चाय हुए है आसमान से घने बादल चाय हुए है आसमान में, हाँ, option आपका यहाँ पर D सही हो जाएगा आसमान में में सब्द आपका होगा आसमान में घने बादल चाहे हुए हैं option right आपका 43 के आपका D सही हो जाएगा ठीके में सब्द लगेगा अगला है कि निम्रिकित में से कौन सा वाकी सुद्ध दे 44 के जवाब दीजी इसका जवाब हो जाएगा option right आपका B हो जाएगा ठीके भईया मैंने party में 8-10 रसगुले खाए ये होना चाहिए था खाया नहीं होना चाहिए था ठीके और इसमें option आपका B सही हो जाएगा ठीके अगला है कि प्रस्ण में प्रियुक्त रस के लिए सही विकल्प चुनिए हेखक मरग मदुकर सैनी तुम देखी सीता मरग नेनी इसका तो आप लोग जानते हैं वो पहले से आई स्कूल में आपने पढ़ा होगा तो यहाँ पर आपका राइट आपका जवाब हो जगा option right आपका D हो जाएगा वियोग श्रंगार आपका यहाँ पर प्रियोग हुआ है ठीक है इसमें भगवान राम सीता के वियोग में दुखी होकर जंगल में पसपच्छियों से कैसे सीता के आपके विशाय में पूछते हैं ठीक है चलिए नेस कोईचन आप से एकला है कि मात्रा करम की दुरस्टी से दोहा की ठीक विपरीत पढ़ने वाले चंद करना मता यह है तो भई दोहा का विपरीत हमने आपको बहुत बार रटाया होगा कि दोहे का जो विपरीत होता है वो आपका सोर्था होता है ठीक है ओप्सन रैट आपका C हो जाएगा सोर्था चलिए एनेस जो दिया है और तोरी जेशन लेटर विद इस पेसिमेन सिगनेचर आफ दा बियर यहाँ पर इसका हिंदी अनुवात क्या हो जाएगा 47 तो इसका हिंदी हो जाएगा option A कि वाहक के नमूना हस्ताचर वाला प्रदिकरण पत्र option आपका A सही हो जाएगा ठीक है चलिए निस question आपका अगला है ले चला साथ मैं तुझे एक कनक जो भिच्चुक लेकर स्वर्ण जनक में अलंकार आपको बताना है 48 में तो यहाँ पर आपका जवाब आपको कुछ मिल चुका है जएओं मिल गया है ना कि आपने पड़ा होगा जनु जानो मन ऐसे हैं तो यहाँ पर आपको जो आपका हो जाएगा 48 का option यहाँ पर B हो जाएगा उद्प्रेच्छा लंकार ठीक है आपके जनु जानो मन गानो जयो ऐसे होते हैं यह आपका B हो जाएगा अगला है कि उसी तपस्वी से लंबे थे दियोदार दो चार खड़े में अरंकार बताईए तो उन्चास का जवाब क्या हो जाएगा तो उन्चास को उप्शनल राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर प्रतीप अलंकार ठीक है रट आपके में आपको दिख रहा है कि प्रिसिद्ध उपमान जो कि दियोदार को उप में और उप में जो आपको है वो आपके तपस्वी को उपमान मानकर वर्डन किया गया है अगला है कि अंजर पंजर ढीले करना अर्थात आपका हो जाएगा option C बुरी तरह यहाँ पर मारना ठीक है C नमबर आपका सही हो जाएगा अगला है निम्रिकित में से मोहरा कौन सा है मोहरा आपसे पूछा है और मोहरा जो आपका हो जाएगा option right कौन सा हो जाएगा हमने आपका दयात है कि मोहरा में last मिन्ना होता है 99% और दात खटे करना यह आपको यहाँ पर मोहरा हो जाए इसको बताइए ये सही जवाब क्या होज़एगा 52 में तो आगे कुबा पीछे खाई इसका सही जवाब होज़एगा अपसंड आपका ए होज़एगा दोनो और वीपत्ती होना अगला है कि किसी अदिकारीको पत्र लिखना हो तो संबोधन किया जाता है अगर किसी अधिकारी को पत्र लिखना है तो भाई क्या संबोधन आप देंगे तिरपन का जवाब दीजिए तो यहाँ पर आपका तिरपन का सही जवाब हो जाएगा आपका A नमबर मानी महोदे जी ठीक है, option right आपका A सही हो जाएगा ठीक है, अगरा यहाँ पर गद्यांस है और गद्यांस को हम लोग skip करते हैं, आते हैं आपके test में और गद्यांस को हम बता देंगे परेशानमत होई है क्योंकि जो नए बच्चे जुड रहे हैं तो कहे रहे हैं सर्जी, गद्यांस जरूर बताते चलिए तो गद्यांस को बताने हम थोड़ा समय जरूर लगेगा लेकिन पिछले वीडियो गर देख लिए होते हैं तो आप हो सकता है कि दिक्कते हैं आपको ना आए ठीक है एकजाम के समय आप जरूर बताते हैं और चलिए यहाँ पर कोशन दिया है कि निम्लिकित बो ठावन के जवाब पूछा गया है कि पंजाब में हिंदी का प्रचार किस ने किया था ठावन के जवाब दीजे चलिए ठावन के जवाब हो जाएगा ओप्सन राइट आपका बी यहाँ पर आपके स्रद्धा राम फिल्लोरी ठीक है ओप्सन आपका बी स्रद्धा राम फिल देना ठीक है प्रेम चिनगारी तो उन्सटक उप्सन राइट यहां पर जवाब हो जागा दी नंबर यह हैं आपके नजफ वली कौन है आपके यह आपके नजफ वली हैं उप्सन अडब का यहां पर डी हो जाएगा लास्ट कोशन कि एक दिन बैठे बैठे या बात अपने ध आपके यहां पर आपका सही हो जाएगा ठीक है प्रेंस तो यहां पर आप लोगों ने 60 प्रस्ट में कितना स्कोर किया है आप लोग कमेंट बाक्स में कमेंट जरू करिए और जिन बच्चों ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया है तो भाइप लीच लाइक जरूर कर इक को भीच पाइब कर दो भाइब कर दो जरूर क्र दो भ्बचर का सही है एっ